Hello student, B L English classes में आपका स्वागत है। देखिए जो पिछली वीडियो में क्या है कि थोड़ी कट हो गई थी, तो मैं इस वीडियो में आपको इनको कराने जा रहा हूँ। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो मैंने आपको समझाया था, ऐसे वाक्य जिनके अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, आ है, ई है, ए है, आदि शब्द आते हैं तो वे वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के वाक्य कहलाते हैं। और आगे देखिए, जैसे कि राम स्कूल पहुँच चुका है, सीता भोजन पका चुकी है, छात्र अंग्रेजी सीख चुके हैं, वह बाजार गया है, रानी आज स्कूल आई है, बच्चे घर पर आए हैं। तो देखिए <clears throat> यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का मतलब होता है जो समय, यानी कि जो कार्य इसी समय, यानी वर्तमान समय में कोई कार्य हो चुका है या वर्तमान समय में कोई कार्य हुआ है तो उसे हम कहते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। वर्तमान समय में कोई कार्य हुआ है उसे कहते हैं हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। यानी कि ऐसे वाक्य जिनके अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, ऐसे वाक्य जिनके अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, या फिर आ है, ई है, ए है आदि शब्द आते हैं तो वे वाक्य प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के वाक्य कहलाते हैं। तो <clears throat> देखिए स्टूडेंट्स, तो इसमें क्या है कि जैसे ऐसे वाक्य जिनके अंत में चुका है, देखो क्या आया, चुका है, चुकी है, ये आएँगे, या आ है, ई है, ए है, यानी इस यह संकेत देता है कि कोई वर्तमान में कोई कार्य हो चुका है। जो चुका है, चुकी है, यह संकेत देते हैं ये शब्द कि वर्तमान में कोई समय हो चुका है या यहाँ पे कोई कार्य हो चुका है या हो गया है। तो यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब ही यही है कि कोई कार्य वर्तमान में हो जाता है उसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कहते हैं। तो देखिए स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट हैज have verb का तीसरा रूप, ऑब्जेक्ट अदर वर्ड्स। तो देखिए इसमें has have helping verb has have आती है और नेगेटिव में हैज have के बाद इसमें नॉट आ जाएगी और वर्ब का तीसरा रूप आएगा। और इंट्रोगेटिव में हैज have subject से पहले हैज have एक वचन में हैज वचन है, यानी कि उसमें इंट्रोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हैज have आएंगे, वर्ब का तीसरा रूप। और इंट्रोगेटिव नेगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हैज have और, और सब्जेक्ट के बाद नॉट आएगा। तो देखिए हैज have का प्रयोग हम करेंगे कैसे, देखिए यानी कि एक वचनकर्ता के साथ, एक वचनकर्ता के साथ हैज का प्रयोग करेंगे और बहुवचनकर्ता के साथ हैव का प्रयोग करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स इसका किस तरह से प्रयोग करेंगे, जैसे कि राम स्कूल जा चुका है, राम स्कूल जा चुका है, तो सबसे पहले तो हम क्या है कि यानी कि अफर्मेटिव होगा तो उसे अफर्मेटिव के अनुसार बनाएंगे, नेगेटिव होगा तो नेगेटिव के अनुसार बनाएंगे, इंट्रोगेटिव होगा तो इंट्रोगेटिव के अनुसार बनाएंगे, इंट्रोगेटिव नेगेटिव होगा तो इंट्रोगेटिव नेगेटिव के अनुसार बनाएंगे। तो इस तरह से हम इन सेंटेंसों को बनाएंगे। तो देखिए अफर्मेटिव वाला सेंटेंस है तो अफर्मेटिव के अनुसार बनाएंगे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखा है तो राम लिखेंगे, उसके बाद हैज या हैव लगा हुआ है तो मैंने बताया एक वचनकर्ता के साथ क्या लगाएंगे, हैज, हैज। उसके बाद क्या है, वर्ब का तीसरा रूप, तो जाना क्या होता है, गो माने, और इसका थर्ड तीसरा रूप होता है गॉन, गॉन टू, और फिर उसके बाद object school, S C H double O L school. उसके बाद देखो <clears throat> सीता खाना नहीं पका चुकी है, सीता खाना नहीं पका चुकी है, सीता खाना नहीं पका चुकी है, तो ये नेगेटिव है, कौन सा है? नेगेटिव। तो इसको नेगेटिव के आंसर में सबसे पहले सीता, सबसे पहले सीता एक वचन के साथ हैज, नेगेटिव है तो हैज have के बाद क्या लगाएँगे? नॉट. उसके बाद क्या लगा? पकाना कुक, तो थर्ड फॉर्म कुक्ड, कुक्ड। उसके बाद ऑब्जेक्ट क्या है? Food, F W D food. तो क्या राधा ने गीत गाया है? क्या राधा ने गीत गाया है? तो देखिए क्या राधा ने गीत गाया है, तो इसको हम कैसे करेंगे? <clears throat> क्या राधा ने गीत गाया है, तो सबसे पहले एक वचन के साथ में, यानी जब इंट्रोगेटिव होता है तो सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, और हेल्पिंग वर्ब इसमें क्या आएगी? एक वचन कर्ता के साथ देखिए हैज, बहुवचन के साथ हैव आएगी। तो राधा सबसे पहले लिखेंगे, राधा के लिए क्या लगाएँगे? एक वचन है तो हैज, उसके बाद लिखेंगे राधा, राधा गाया, यानी गाया है या गा चुकी है, तो sing, S I N G, sing की थर्ड फॉर्म होगी संग, अ सॉन्ग। तो देखिए दो तरह से आ जाता है, ये दो तरह से आ चुका है, चुकी है, चुके हैं, आ है, ई है, ये है। जैसे कि वह लिख चुका है, लिख चुकी है, लिख चुकी है, या फिर ऐसे कह सकते हैं उसने लिखा है और उसने लिखी है, या उसने लिखे हैं, या वो गया है, गई है, गए हैं। तो इस तरह से आ जाता है। जब कोई, यानी कि इसका मतलब यही है कि जब वर्तमान में कोई कार्य हो जाता है, या यानी कि हो चुका है, पूरा हो जाता है, पूर्ण हो जाता है, समाप्त हो जाता है, तो उसे कहते हैं present perfect. तो देखिए इस तरह से हम बनाएंगे। इसमें हेल्पिंग वर्ब हैज have लगी है, तो एक वचन के साथ हैज, बहुवचन के साथ हैव, तो इस तरह से हम बनाएंगे। तो देखिए रा क्या मोहन ने बांसुरी नहीं बजाई, यह नेगेटिव इंट्रोगेटिव है। तो इंट्रोगेटिव में क्या होता है कि सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आती है, तो सब्जेक्ट से हेल्प पहले हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, एक वचन है तो हैज, फिर मोहन लिखेंगे, मोहन, उसके बाद नेगेटिव होता है, तो अगर हेल्पिंग वर्ब होती है तो नेगेटिव तो नॉट हम क्या करते हैं हेल्पिंग वर्ब के बाद लगाते हैं, लेकिन हेल्पिंग वर्ब नहीं होती है तो फिर सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाते हैं। तो उसके बाद क्या लिखेंगे? बजाना, बजाना की होती है रिंग, रिंग का थर्ड फॉर्म होता है रंग, और the flute, F L U T E, rung the flute, rung the flute. तो इस तरह से हम बनाएंगे। तो इस तरह से हम अपनी इंग्लिश में मतलब बोलचाल के लिए भी इनका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि इस, जैसे मैंने कहा वह स्कूल पहुंच चुका है, तो he has reached school, मैं स्कूल आ चुका हूँ। I have come school, उसने अपना काम कर लिया है। He has done his work, उसने अपना बैग खरीद लिया है तो he has bought his bag. उसने आज टीवी नहीं देखी है तो he has not watched television today, यानी कि वह आज ग्वालियर गया है तो he has gone to Gwalior. उसने एक पत्र लिखा है, he has written a letter. उसने खाना नहीं पकाया है, he has not cooked food. उसने आज उसे पीटा है तो he has beaten him. वह आज ग्वालियर पहुँच चुका है, he has reached Gwalior today. तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। ऐसे नेगेटिव बनाएंगे तो उसने अंग्रेजी नहीं बोली है तो he has spoken English, यानी कि वह अंग्रेजी नहीं बोल चुका है, he has not spoken English, यानी कि वह अपना काम नहीं कर चुका है तो he has not done his work, यानी कि उसने पतंग नहीं उड़ाई है तो he has not flown kite. तो इस तरह से हम बना सकते हैं, he has not flown a kite. अब क्या वाला है, जैसे क्या तुमने आज बैग खरीदा है, क्या तुमने आज बैग खरीदा है या क्या तुम आज बैग खरीद चुके हो, तो have you, have you bought a bag. क्या तुमने आज उसे पीटा है, have you beaten him. क्या तुम अपना पत्र लिख चुके हो, have you written your letter. क्या तुम उसे पत्र भेज चुके हो, तो have you sent him money. क्या तुमने आज कार खरीदी है, have you bought a car. तो इस तरह से हम इनको बना सकते हैं। ऐसे इंट्रोगेटिव नेगेटिव का है तो क्या तुमने कल घड़ी खरीदी, सॉरी क्या तुमने एक घड़ी खरीदी नहीं खरीदी है, तो हम बोलेंगे have you not bought a watch. क्या तुमने आज फिल्म नहीं देखी है, तो have you not seen movie. क्या तुमने फिल्म नहीं देखी है, ऐसे भी बना सकते हैं, have you not watched movie today. क्या तुमने अपना गृह कार्य कर लिया है, नहीं कर लिया, नहीं किया है, तो हम कह सकते हैं have you not done your homework. तो इस तरह से हम इनको बना लेते हैं। तो यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट वही होता है जो समय, वर्तमान समय में कोई कार्य पूरा हो जाता है उसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कहते हैं। इनके जो कुछ उदाहरण है, राम स्कूल पहुंच चुका है, सीता भोजन पका चुकी है, छात्र अंग्रेजी सीख चुके हैं, वह बाजार गया है, रानी आज स्कूल आई है, बच्चे घर पर आए हैं। तो देखिए इसमें क्या है, कार्य वर्तमान में पूरा हो जाता है। जैसे कि राम स्कूल पहुंच चुका है, यानी कि राम जो स्कूल जा रहा था रास्ते में था पहले, वो अब पहुंच चुका है। सीता भोजन पका चुकी है, यानी कि सीता ने भोजन को पका लिया है, उसका कार्य पूरा हो गया है। छात्र अंग्रेजी सीख चुके हैं, यानी कि जो छात्र डेली अंग्रेजी सीखते थे वे अब अंग्रेजी सीख चुके हैं। वह बाजार गया है, he has gone to market. रानी आज स्कूल आई है, तो यानी कि रानी स्कूल आ चुकी है, बच्चे घर पर आए हैं। तो इस तरह से हम इन सेंटेंसों को बना सकते हैं और हम स्पोकन इंग्लिश में भी इनका प्रयोग कर सकते हैं। I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।